दोस्तों, बीफ ईटिंग से रिलेटेड कंट्रोवर्सी, गाय के मीट से रिलेटेड कंट्रोवर्सी इंडिया में अक्सर कर उठती रहती है। बट इस प्रकार की जो कंट्रोवर्सी है साउथ इंडियन स्टेट्स में उतनी नहीं उठती। मैंने आपको पहले ही बताया था जब मैं केरला गया था तो केरला में लोग खुलेआम बीफ खाते हैं, ज्यादातर रेस्टोरेंट्स में केरला में, तमिलनाडु में बीफ बिकता है, एक बड़ी आबादी बीफ खाती है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि केरला और तमिलनाडु स्टेट्स में सब लोग बीफ खाते हैं, बट आप ये कह सकते हो सिग्निफिकेंट प्रोपोर्शन ऑफ जो लोग हैं वो बीफ खाते हैं। अब यहां पे रिसेंटली हुआ क्या है, देखिए तमिलनाडु में AMBUR बिरयानी बहुत फेमस है, बहुत ज्यादा फेमस है। ऐसा बताया जाता है कि तमिलनाडु के अंदर जब भी AMBUR बिरयानी का नाम आता है तो जो नॉन वेज लवर्स हैं उनके जीभ पे पानी आ जाता है, बिल्कुल you know meat के पीसेस जब उनके माउथ में जाते हैं बिल्कुल मेल्ट हो जाते हैं। तो जिस प्रकार से हैदराबादी बिरयानी फेमस है, उसी प्रकार से क्यूलिनरी वर्ल्ड में, ठीक है ना, फूड के वर्ल्ड में तमिलनाडु की AMBUR बिरयानी भी फेमस है। अब इस कंटेक्स्ट में एक तीन दिन का फेस्टिवल होता है तमिलनाडु के अंदर, AMBUR बिरयानी थिरुविजा, थिरुविजा को फेस्टिवल बोलते हैं। तो जैसे ही ये फेस्टिवल अभी रिसेंटली अनाउंस किया गया, तिरुपातिर जो कि आपका तमिलनाडु का है, उसके एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा लोगों के मुंह में पानी आने लगा, लोगों को लगा कि यार अब फिर से बिरयानी खाने को मिलेगी। लेकिन यहां पे आ गया एक कैच। तिरुपतिर के जो कलेक्टर हैं, जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हैं, अमर कुशवाहा साहब, इन्होंने बोला कि AMBUR biryani festival में चिकन की बिरयानी मिलेगी, मटन की बिरयानी मिलेगी, फिश की बिरयानी मिलेगी, प्रॉन की बिरयानी मिलेगी, लेकिन पोर्क मतलब सुअर की बिरयानी नहीं मिलेगी, बीफ मतलब गाय और भैंस की बिरयानी नहीं मिलेगी। अब वैसे तो मैं आपको बता दूं कि तमिलनाडु के अंदर भैंस को काटना 1976 से ही वर्जित है, तो जो भी बीफ मिलता है साउदर्न स्टेट्स में वो बुल का या भैंस का ही होता है, वो आपका गाय का नहीं होता है, ये मैं आपको बता दूं। अब कुछ जगहों पे इलीगली बनाया जाता हो तो बात अलग है, ठीक है। तो यहां पे जो तमिलनाडु के तिरुपुतूर के कलेक्टर हैं अमर कुशवाहा साहब, इन्होंने बोला कि चूंकि बीफ हिंदुओं की आप कह लो रिलीजियस फीलिंग्स के अगेंस्ट है और जो पोर्क है वो मुस्लिम्स की रिलीजियस फीलिंग्स के साथ मैच नहीं खाता है, तो इसीलिए हम बीफ और पोर्क की बिरयानी अलाउ नहीं कर सकते, बाकी की बिरयानी आप बना लो, ठीक है। अब आप सोचो, तिरुपुतूर के डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर साहब को सपना थोड़ी ना आया होगा कि उन्होंने बीफ और पोर्क को अलग हटा दिया। अगर बीफ पोर्क पहले बिरयानी बनती थी तो अब भी बननी चाहिए। कहीं ना कहीं पीछे से पॉलिटिकली ऑर्डर्स आए होंगे तिरुपुतूर के कलेक्टर के पास, तभी उन्होंने यहां पे डिसीजन लिया है। कोई भी कलेक्टर अपने मन मुताबिक डिसीजन नहीं लेता है, पीछे से जो मेन स्टेट एग्जीक्यूटिव है, जो council of ministers headed by chief minister of the Tamil Nadu state, वो जो इंस्ट्रक्शंस देंगे कलेक्टर को वही वो करेंगे। Collector is an executive authority, वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के बिहाफ पे डिस्ट्रिक्ट को मैनेज कर रहे हैं। तो जो भैया council of ministers headed by chief minister करेंगे वही कुशवाहा जी करेंगे। तो कुशवाहा जी ने यहाँ पे ऑर्डर निकाल दिया कि भाई बीफ और पोर्क की बिरयानी तो नहीं बनेगी। अब इसके बाद पड़ गया बवाल, बोला यार ये क्या तरीका है, बीफ पोर्क की बिरयानी क्यों नहीं बनेगी, जो खाने वाले लोग हैं उनको गुस्सा आएगी।
अब अगर हम बात करें तमिलनाडु में तो तमिलनाडु में जो अम्मूर है, AMBUR नाम की जगह है, वहाँ पे रेस्टोरेंट्स के मेन्यू में आपको Beef दिखेगा। देखिए स्पेसिफिक पॉकेट्स हैं, ऐसा नहीं है कि तमिलनाडु में हर जगह पे आपको Beef मिलेगा। जैसे केरला में मैं वायनाड गया तो वायनाड के हर रेस्टोरेंट में Beef का ऑप्शन था, बट अब ऐसा नहीं है कि तमिल केरला में हर जगह भी Beef मिलता होगा, जहाँ जहाँ पे लोग खाते हैं लोकली ज्यादा वहाँ पे तो मिलता है। तमिलनाडु के 97% आबादी नॉन वेजिटेरियन फूड खाती है और एक बड़ा तबका Beef खाता है। 2011-12 में एनएसएसओ का एक house hold consumption expenditure survey हुआ था, जिसने बताया था कि तमिलनाडु के अंदर 31.4 लोग Beef खाते हैं, लगभग 5% आबादी। हो सकता है इससे ज्यादा ही खाते हो, 10% मान लो कि Beef खाते हैं। मतलब एक सिग्निफिकेंट पोर्शन है तमिलनाडु की आबादी का जो Beef खाता है। ऐसा बताया जाता है कि तमिलनाडु के अंदर स्ट्रीट साइड जो स्टॉल्स हैं वहाँ पे ऑक्सटेल सूप और Beef पकोड़ा ये बहुत खाया जाता है। ठीक है, मतलब कहीं ना कहीं एक बड़ा तबका तमिलनाडु के अंदर Beef खा रहा है। तो उसके बाद आपने Beef क्यों बैन किया? और सबसे खास बात यहाँ पे यह है कि ये जो Beef बैन हुआ है वो तमिलनाडु की डीएमके सरकार के अंदर हुआ है। तो अभी डीएमके सरकार के अंदर हुआ है तो स्टालिन साहब की परमिशन के बिना तो हो नहीं सकता। तो ये जो अमर कुशवाहा है, इनको यहाँ पे काफी फायरिंग दी जा रही है। इनसे बोला जा रहा है कि भैया तुमने किस बेसिस पे Beef और पॉर्क के ऊपर बैन लगा दिया? ये Beef और पॉर्क तो पुअर मैन का मीट है। देखिए जो Beef का मीट होता है ना, सस्ता आता है, चिकन से मटन से सबसे सस्ता मिलता है आपका Beef का मीट, और टेस्टी बड़ा बताया जाता है इसको, तो लोग Beef का मीट बहुत खाते हैं, इसको पुअर मैन का मीट बताया जाता है। और ऐसा बताया जा रहा है कि ज्यादातर जो शेड्यूल कास्ट वाली, मतलब आप कह लो जो लोग हैं वो यहाँ पे Beef खाते हैं, ऐसा कहा जा रहा है। तो जो लोग यहाँ पे Beef और पॉर्क खाते हैं वो यहाँ पे एम के स्टालिन से सवाल पूछ रहे हैं कि क्या आपकी द्रविडियन मॉडल ऑफ गवर्नेंस में Beef नहीं खाया जाता है? अब समझिए बात को, यहाँ पे एक चीज समझनी पड़ेगी। क्या है ना, सरकारें पॉलिटिकल बेसिस पे डिसीजंस लेती हैं। अब स्टालिन साहब को क्या प्रॉब्लम है कि कोई Beef खा रहा है कोई नहीं खा रहा? देखिए सही बात तो ये है कि मेरे को, आपको, जितने भी हम लोग हैं, हमें क्या फर्क पड़ता है कि कोई और क्या खा रहा है क्या नहीं खा रहा है। हमारे पेट में थोड़ी ना जा रहा भाई, जिसको खाना होगा वो खाएगा, जिसको नहीं खाना होगा वो नहीं खाएगा। फिर दूसरा लॉजिक ये भी आता है कि भाई गाय है, अब गाय हिंदुओं में बहुत प्योर मानी जाती है, तो क्या गाय को ही खाना जरूरी है, कुछ और नहीं खा सकता? अब ये दोनों ही लॉजिक है, सब लोग अपना अपना लॉजिक दिमाग लगाते हैं। इस कंटेक्स्ट में अगर आप देखो तो लगभग पाँच साल पहले की बात है, आईआईटी मद्रास के एक पीएचडी स्कॉलर के ऊपर अटैक हुआ था। क्यों? क्योंकि कहा जा रहा था कि वो Beef खा रहा है। फिर केंद्र की सरकार ने कैटल के ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगाए। फिर ये सब पॉलिटिक्स हुई कि क्या जो मोदी जी खाते हैं वही सब खाओगे। बीजेपी को एक्चुअली इस प्रकार से देखा जाता है कि यही यहाँ पे Beef को बैन करवा रहे हैं, Beef खाने से लोगों को रोक रहे हैं। लेकिन यहाँ पे स्टालिन साहब का भी एंगल आ गया है। स्टालिन साहब भी ओवरऑल यहाँ पे Beef को कहीं ना कहीं बैन करवाते हुए नजर आ रहे हैं। अमर कुशवाहा जो कि तिरुपतुर के कलेक्टर, उनके डिसीजन से तो यह पता चलता है। उसकी एक मेजर वजह यह बताई जा रही है कि तमिलनाडु के अंदर एक बड़ा रिलीजियस तबका भी है जो कि Beef खाने के फेवर में नहीं है, और अगर ओपनली कोई सरकार Beef के कंजम्पशन को प्रमोट करती नजर आएगी तो इलेक्टोरल backlash देखने को मिल सकता है। पॉलिटिशियंस तो भाई इलेक्शन जीतने वाले फैक्टर को भी इंपॉर्टेंस देंगे ना। तो अब इस कंटेक्स्ट में हो गया पूरा बवाल।
और एम के स्टालिन साहब जो कि तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर हैं, उनकी तरफ से अभी कोई स्टेटमेंट आया नहीं है, लेकिन एक इवेंट यहाँ पे हुआ है कि जो कलेक्टर साहब हैं अमर कुशवाहा साहब, इन्होंने एंड टाइम पे AMBUR biryani festival को रद्द कर दिया और बोला कि तमिलनाडु में चूँकि भारी रेनफॉल आने वाली है इसलिए हम AMBUR biryani festival कंडक्ट नहीं कर पाएँगे। तो मतलब पहले फेस्टिवल अनाउंस हुआ और उसमें बोला गया कि Beef और PORK की बिरयानी नहीं बनेगी। जब बाद में बवाल होना शुरू हुआ तो फेस्टिवल को ही यहाँ पे कैंसिल कर दिया गया। लेकिन फायरिंग यहाँ पे पॉलिटिशियंस को नहीं मिलेगी, कलेक्टर साहब को मिलेगी, अमर कुशवाहा जी को मिलेगी। अब अमर कुशवाहा जी से पूछा है किसने, Tamil Nadu state commission for S C S T ने, कि कौन से बेसिस पे तुमने Beef biryani और PORK biryani को मेन्यू से हटाया। हम क्यों ना तुम्हारे इस डिसीजन को एक कम्युनल डिसीजन माने, हम क्यों ना ये माने कि तुम शेड्यूल कास्ट के राइट को छीन रहे हो, मुस्लिम्स के राइट को छीन रहे हो Beef खाने के। तो अब बिल किस पे फट रहा है? अमर कुशवाहा साहब पे फट रहा है। अमर कुशवाहा साहब ने किसके कहने पे डिसीजन लिया? पॉलिटिकल मास्टर्स के कहने पे डिसीजन लिया। पॉलिटिकल मास्टर्स सामने आके कोई भी पर्टिकुलर स्टैंड नहीं ले रहे हैं। अगर स्टालिन साहब आके या कोई दूसरा पॉलिटिशियन आके बोलता है नहीं Beef खाने दो, तो जो नहीं Beef खाने वाले लोग हैं वो नाराज होंगे। अगर वो आके बोलते हैं नहीं Beef मत खाओ, तो जो खाने वाले लोग हैं वो नाराज होंगे। और पॉलिटिशियंस दोनों ही तबकों को नाराज नहीं कर सकते, तो पॉलिटिशियन चुप बैठे हैं। सामने कौन फंसे? अमर कुशवाहा साहब। अमर कुशवाहा साहब से अब क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि भैया Beef को तुमने कैसे बैन किया, PORK को तुमने कैसे बैन किया। अब अमर कुशवाहा साहब क्या इसका आंसर देंगे? इनको तो पीछे से जो पॉलिटिशियंस ने बोला इन्होंने कर दिया। तो अमर कुशवाहा थोड़ी ना डिस्क्रिमिनेशन कर रहे थे S C S T Muslim population के अगेंस्ट, जो पॉलिटिशियंस ने ऑर्डर दिया वो इन्होंने यहाँ पे इंप्लीमेंट किया। तो अमर कुशवाहा के ऊपर एक्शन हो सकता है। Tamil Nadu state commission for S C N S T यहाँ पे एक इंक्वायरी चलाएगा और मोस्ट प्रॉब्ली हो सकता है कि अमर कुशवाहा को यहाँ पे रिस्पॉन्सिबल माना जाए। तो फिर से आप समझ सकते हैं ब्यूरोक्रेटिक अकाउंटेबिलिटी एक बड़ी चीज होती है। पीछे से पॉलिटिशियंस अपनी पॉलिटिक्स करते हैं, सामने पॉलिसीज को इंप्लीमेंट करते हैं डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट्स और ओवरऑल ब्यूरोक्रेट्स, और इन ब्यूरोक्रेट्स को फायरिंग मिलती है अगर कोई पॉलिटिकल मिसमैनेजमेंट यहाँ पे हो जाता है तो। तमिलनाडु की गवर्नमेंट का और एम के स्टालिन जी का क्या स्टांस होता है Beef को खाने को लेके, नहीं खाने को लेके, वो एक अलग बात है। देखिए, पाँच साल पहले जब आईआईटी मद्रास के अंदर एक पीएचडी स्कॉलर को Beef खाने के लिए अटैक किया गया था, उस समय पे तो जो स्टालिन साहब थे उन्होंने केंद्र की सरकार के स्टैंड के अगेंस्ट बात की थी। ये बोला था कि यार ये कैसे हो गया कि भाई आप कैटल ट्रेड को रोक रहे हो, आप Beef कटवाने से रोक रहे हो, you know जो स्लॉटर हाउसेज है उनको रेगुलेट कर रहे हो। बीजेपी सरकार को इस प्रकार से देखा जा रहा था कि भाई वो Beef खाने से लोगों को रोक रहे हैं। तो उस समय पे तो स्टालिन जी ने अगेंस्ट बोला, लेकिन आज की डेट में स्टालिन साहब खुद चीफ मिनिस्टर हैं और एज अ चीफ मिनिस्टर उनको सारे तबकों को खुश करना है और सारे तबकों को खुश करने के लिए आप कोई एक सेट स्टैंड नहीं ले सकते, ठीक है ना। क्योंकि देखिए Beef ना खाना भी एक बड़े तबके की प्रायोरिटी है और खाना भी एक बड़े तबके की प्रायोरिटी है, तो एक पॉलिटिशियन क्या करे? तो फायरिंग किसको मिली? ब्यूरोक्रेट को। Let's see आगे इसमें क्या होता है, कोई अपडेट होगा तो मैं आपको बताऊँगा। तो ब्यूरोक्रेटिक अकाउंटेबिलिटी के रिस्पेक्ट में और ये Beef politics के रिस्पेक्ट में आज एक अच्छा आर्टिकल डिस्कस आया था एडिटोरियल में, जो मैंने आपके साथ डिस्कस किया। Thank you for watching friends. Video को लाइक और शेयर करके जाइएगा, Insta पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए। I hope आपको लेक्चर से मजा आ रहा है। Have a great day friends.